Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the irregular heartbeats. Irregular heartbeats की जिसको हम मेडिकल टर्म्स में कहते हैं ARRHYTHMIA. तो ARRHYTHMIA के लिए हम किस तरह से उसके ट्रीटमेंट कर सकते हैं, कौन से मेडिसिन्स वगैरह हम यूज़ कर सकते हैं to treat the cardiac arrhythmia. तो इरेगुलर जब हमारे हार्ट बीट्स हो जाते हैं तो वो कंडीशन को ट्रीट करने के लिए हम जो मेडिकेशंस यूज़ करते हैं उनको कहते हैं हम ANTIARRHYTHMIC DRUGS. तो ये वीडियो लेक्चर में हम अलग-अलग जो मेडिकेशंस की जो स्पेशली यूज़ होती है to treat the condition of a irregular heartbeat, जिसके लिए मेडिकल टर्म है ARRHYTHMIA और हिंदी में उसको हम कहते हैं कि दिल की धड़कने अनियमित होना। तो इसका किस तरह से हम इलाज कर सकते हैं, कौन सी दवाइयाँ यूज़ होती है और फार्माकोलॉजिकली कौन से मेडिकेशंस की जो हम कहते हैं ANTIARRHYTHMIC DRUGS, उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करते हैं। तो EXPERT LECTURE BY AMAR SIR, Mister Amar M Rawal, assistant professor, founder of PharmaRocks. Thank you friends for being a 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, इसलिए सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए bell icon and never miss any video of PharmaRocks. PharmaRocks का मोबाइल ऐप अवेलेबल है, तो आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे आप study material, test series, video lecture access कर सकते हैं। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करिए। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, और क्वेरी हो तो आप ये नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020। So good luck and all the best. तो शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर के जो है CARDIAC ARRHYTHMIA के ऊपर। तो पार्ट वन में भी मैंने आपको ये बेसिक पूरा आपको इन्फॉर्मेशन समझा दी थी कि ARRHYTHMIA होता क्या है। तो सिंपली कि जब आपके हार्ट बीट्स जो होते हैं उसकी जो रिदम है वो चेंज होती है, कि मेनली जो रिदम होती है हमारे हार्ट बीट्स की, उसका जो रेट है कि कौन से रेट से हमारे हार्ट्स जो है वो बीट्स करते हैं, तो उसके अंदर प्रॉब्लम क्रिएट होना और स्पेशली जो कंडीशन की जो हार्ट बीट्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, heart can beat too fast, कि जिसके अंदर आपके हार्ट बीट्स बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं, और दूसरी कंडीशन कि हार्ट बीट काफ़ी स्लो हो जाते हैं और इरेगुलर रिदम, दैट मीन्स कुछ समय के लिए हार्ट काफ़ी फास्ट बीट्स करता है और कुछ समय के लिए काफ़ी स्लो, मतलब कि जो दिल की धड़कनें जो होती है कोई बार बहुत ज़्यादा हो जाती है और कोई बार दिल की जो धड़कनें हैं वो काफ़ी स्लो हो जाती है। तो वो जो कंडीशन जो प्रोड्यूस होती है कि आपकी जो हार्ट बीट्स की जो रिदम है, दिल की धड़कनें काफ़ी अनियमित हो जाती है, तो उसको हम कहते हैं ARRHYTHMIA. स्टेटिस्टिकली और ग्राफिकली भी मैंने आपको समझाया था कि नॉर्मल हार्ट बीट्स होते हैं 60 से लेकर 100 की जो नॉर्मल कंडीशन कही जाती है, बट जब आपके हार्ट बीट्स 100 से ज़्यादा होते हैं तो पर मिनट की बात है ये 60 टू 100 बीट्स पर मिनट होते हैं कि जिसको हम बीपीएम लिखते हैं, और ये नॉर्मल हार्ट बीट और उसका ये ग्राफ। बट जब हार्ट बीट 100 से ज़्यादा होते हैं तो tachycardia और 60 से कम होते हैं तो उसको हम कहते हैं bradycardia. और समझो कि कई बार 100 से ऊपर, कई बार 60 से नीचे ऐसे होते हैं तो IRREGULAR HEARTBEAT दैट और bradycardia की कंडीशन प्रोड्यूस होती है। तो इस तरह से भी आप इसका मीटर देख सकते हैं कि 60 से 100 ये नॉर्मल वाला मीटर, और जब आपका 72 के आसपास रहे तो वो हम कहते हैं कि बेस्ट कंडीशन है। बट समझिए कि 60 से नीचे आता है तो bradycardia और 100 से ऊपर जाता है ये वाले रीजन में ये मीटर, तो वो हम कहते हैं tachycardia. तो ये दोनों टर्म मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में समझाए थे। फिर कोजेस भी समझा दिए थे कि कौन से रीजंस कि जैसे कि किसी को डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है, थायराइड का प्रॉब्लम है, एज अफेक्ट करता है, हार्ट डिसीज रही है आपको, हार्ट फेल्यूर है, तो वो सभी लोगों को ये कॉम्प्लिकेशंस होते हैं ARRHYTHMIA के। एज वेल एज आपको कुछ ऐसी हैबिट है कि आपको स्मोकिंग की हैबिट से, एज वेल एज आप काफ़ी स्ट्रेस लेते हैं, तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी ARRHYTHMIA जो है वो हो सकता है। एज वेल एज कुछ ऐसे मेडिकल कंडीशन की जो हम कहते हैं arterial, arterial fibrillation, heart attack, फिर कंजेनिटल हार्ट डिफेक्ट्स, तो वो सब डिफेक्ट, डिसीज एंड डिसऑर्डर्स के कारण भी ARRHYTHMIA हो सकता है। सिम्टम्स में यूजुअली तो हार्ट बीट्स तो है ही कि इंक्रीज होना या फिर डिक्रीज होना या फिर इरेगुलर होना, बट उसके कारण जो आपको थकान होती है, वीकनेस होती है, डिजीनेस होता है, हेडेक होता है, fainting, near fainting spell, rapid heart beat और pounding in the chest, chest pain होता है, इवन कार्डियक अरेस्ट भी आ सकता है और ये सब उसके कॉम्प्लिकेशंस भी हम कहें या फिर सिम्टम्स कहें कि जो डेवलप होते हैं during the arrhythmia. Diagnosis simple है कि ईकेजी या फिर ईसीजी जो हम कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, कि उससे इजीली जो है वो ये डिसीज का डायग्नोसिस हो जाता है कि जो IRREGULAR HEARTBEATS जो हम कहते हैं वो इजीली पता चल जाता है। अब जो बात है आज के लेक्चर में वो है किस तरह से इसकी ट्रीटमेंट होती है, कौन से मेडिकेशंस होते हैं। तो the medications which are use to treat the cardiac arrhythmias are called anti arrhythmic drugs. तो फार्माकोलॉजी जो सब्जेक्ट के अंदर स्पेशली एंटी अरिथमेटिक ड्रग्स का प्रॉपर डिटेल दी होती कि ये ऐसे मेडिकेशन से कि जो IRREGULAR HEARTBEATS की जो कंडीशन है उसको अच्छे से ट्रीट करने के लिए हम यूज करते हैं। ये सब ऐसे मेडिकेशन है कि जो arrhythmias की जो कंडीशन है या फिर उसके कारण कई बार कार्डियक डेथ भी हो सकती है। सडन कार्डियक डेथ जो होती है तो ARRHYTHMIA जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट कोज है कि ज़्यादातर जो कार्डियक डेथ होती है अचानक से तो उसका रीज़न कई बार होता है कि पेशेंट को arrhythmias था और उसके कारण जो है वो उसकी डेथ हुई due to the sudden cardiac arrest. तो ये कंडीशन को लाइटली नहीं लेना चाहिए, प्रॉपर उसके ट्रीटमेंट तुरंत आपको करवानी चाहिए। तो एंटी अरिथमेटिक जो मेडिकेशन से वो यूज़ होती है तो ये सभी मेडिसिन पहले तो रहेगी R X only, R X only की प्रॉपर कार्डियोलॉजिस्ट के एडवाइस के साथ, प्रिस्क्रिप्शन के साथ, एज वेल एज उनके अंडर द सुपरविजन ही आपको ये मेडिकेशंस लेने होते हैं। ये मेडिकेशंस ना ही आपको डायरेक्टली ओटीसी मिलेंगे, ना ही आप उसको जो है वो बिना प्रिस्क्रिप्शंस के खरीद पाएंगे। तो this all are the R X only medications और कार्डियोलॉजिस्ट के प्रॉपर सुपरविजन, डायग्नोसिस के बाद ही प्रिस्क्रिप्शंस के साथ ही आपको ये मेडिकेशंस लेनी होती है। तो समझते हैं एंटी अरिथमेटिक ड्रग्स के बारे में। तो सबसे पहले जो उसका फार्माकोलॉजिकल हम क्लासिफिकेशन देखें तो उसी के अकॉर्डिंग टू हम आगे बढ़ते हैं लेक्चर में। तो ऐसे मेडिकेशंस की जो मेम्ब्रेन स्टेबिलाईजिंग एजेंट्स कहे जाते हैं, membrane stabilising agents, sodium channel blockers medications, that is class one anti arrhythmic drugs. ये खास याद रखिए कि ये मेडिकेशन से class one anti arrhythmic drugs, these are the class one ANTIARRHYTHMIC DRUGS और उसके जो एग्जाम्पल्स है वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी। तो क्लास वन में और तीन पार्ट पढ़ते हैं, class one A, class one B और क्लास वन सी। ये तीन टाइप हो गए कि वन ए तो अभी यहाँ पे है, ऐसे ही वन बी आएगा एंड वन सी। तो सभी को आपको अच्छे से एग्जाम के लिए याद रखने हैं। तो अब समझिए कि क्लास वन ऐसे मेडिकेशन से कि जो SODIUM CHANNEL BLOCKER कही जाती है, चाहे वो क्लास वन ए के अंदर है, बी या फिर सी, उनका जो कॉमन हम कोई कहे तो वो है SODIUM CHANNEL BLOCKERS, जिसके अंदर फर्स्ट है कि moderately, moderately decrease dV by dt at zero phase. Moderately decrease the dV by dt की जो रेट ऑफ हार्ट बीट होता है वो मॉडरेटली डिक्रीज करता है एट ऑफ जीरो फेज, और उसके अंदर क्विनिडीन है। यहाँ पे हम देख सकते हैं quinidine gluconate extended release tablet as per USP 324 mg उसकी स्ट्रेंथ है। आर एक्स ओनली आप देख सकते हैं यहाँ पे, और ये पूरे जो, अ, बॉटल है उसके अंदर 100 टैबलेट्स है। सन फार्मा का ये प्रोडक्ट आप देख सकते हैं। उसके अलावा सेकंड है प्रोकेनामाइड। यहाँ पे प्रोकेनामाइड का injection procainamide hydrochloride as per USP 1 gram पर 10 M L, total 100 M G पर एम एल, कि जब एक एम एल जितना कंटेंट पेशेंट को डिलीवर होता है तो उसके अंदर होती है एटलीस्ट 100 एम जी ड्रग। तो ये उसका मीनिंग बनता है कि means 1 gram in 10 M L that is equivalent to 100 M G in 1 M L. तीसरी ड्रग है वो है डिसोपायरामाइड। डिसोपायरामाइड फॉस्फेट, उसके कैप्सूल्स अवेलेबल होते हैं 150 एम जी स्ट्रेंथ के अंदर, 100 कैप्सूल्स आर एक्स ओनली। तो ये तीनों मेडिकेशंस आर एक्स ओनली रहेगी तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शंस के साथ ही अवेलेबल की जाती है and this are class one A anti arrhythmic drugs. Fourth is moricizine is also a class one A. तो ये चारों मेडिकेशंस के नाम आपको अच्छे से याद रखने हैं, that are very very most I M P for examinations, viva as well as for the knowledge. Second is class one B, little decrease in dV by dt of zero phase. Class one में जो मॉडरेटली था वो यहाँ पे है लिटल डिक्रीज, तो उसके एग्जाम्पल है लिडोकेन है, lidocaine H C L one percent and epinephrine one gem, one lakh unit injection as per USP. तो यहाँ पे देख सकते हैं और यहाँ पे लिखा है नॉट फॉर एपिड्यूरल और कार्डियक यूज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो uh, जो लिडोकेन होता है वो एनेस्थेटिक से भी यूज़ होता है, तो उसके कारण आपको एम्पुल्स और वायल्स जो है उसके अच्छे से चेक करना होता है कि कार्डियक पेशेंट्स के लिए भी ये अलग से होता है as well as for as a anaesthesia. तो लिडोकेन एक ड्रग है, मैक्सिलेटिन ज़्यादा फेमस है यहाँ पे, तो मैक्सिलेटिन को आपको याद रखना है अच्छे से। मैक्सिलेटिन हाइड्रोक्लोराइड के capsules as per USP 150 mg strength है, that is R X only. Same यहाँ पे भी मैक्सिलेटिन के जो कैप्सूल की जो सिप्ला की प्रोडक्ट आप देख सकते हैं कि मैक्सोहर उसका ब्रांड नेम है, 30 कैप्सूल्स है उसके अंदर, और जो उसकी स्ट्रेंथ है एज पर आईपी 150 mg और आर एक्स ओनली ये रहेगा कि जिसके अंदर मेन मेडिकेशन से मैक्सिलेटिन हाइड्रोक्लोराइड। तीसरा क्लास है वो है class one C, that is mark decrease in dV by D T of zero phase. तो वो है प्रोपाफेनॉन, यहाँ पे देख सकते हैं जिसका रिथमोल उसका जो ब्रांड नेम है, माइलान का जो प्रोडक्ट आप देख सकते हैं प्रोपाफेनॉन 300 mg की आ, ये टैबलेट्स होती है, R X only on. And second है flecainide, very very most important drug, this is also a R X only. यहाँ पे हम हंड्रेड एम जी स्ट्रेंथ वाला ब्लिस्टर देख रहे हैं कि जो प्रोडक्ट है टॉरेंट फार्मास्यूटिकल्स का। तो क्लास वन की जो मेडिकेशन से ये अच्छे से याद रखने के propafenone and flecainide, this both are very very most IMP for the examination purpose. और आपको जरूर से पता होना चाहिए कि एंटी अरिथमेटिक या फिर CARDIAC ARRHYTHMIA या फिर जो IRREGULAR HEARTBEATS होते हैं उसके अंदर कौन से मेडिकेशंस यूज होते हैं। तो एज अ फार्मासिस्ट नॉलेज के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये topic, as well as examination purpose से भी आपको दोनों तरीके से तैयार रहना है। एज अ स्टूडेंट लाइफ वो भी आपको ये इंपॉर्टेंट रहेंगे लेक्चर्स, एज वेल एज आपकी प्रोफेशनल लाइफ के अंदर भी ये जो कंटेंट है आपको बहुत ही यूजफुल रहेगा। Next is class two drug. Class one के तीन हमने देख लिया, one A B and C. अब सेकंड है वो है क्लास टू, तो that is anti adrenergic agents. Anti adrenergic agents की जिसको हम कहते हैं बीटा ब्लॉकर्स। तो जो बीटा ब्लॉकर्स की जो ड्रग है कि जिसके पीछे हमेशा लगता है लोल, यहाँ पे देखिए तीनों यहाँ पे जो हमने सैंपल्स आपको दिखाए हैं तो तीनों के स्पेलिंग में लोल लिखा हुआ है। आर एक्स तो रहेगा ही, R X only in all three. तो बीटा ब्लॉकर्स की भी कुछ मेडिकेशंस ऐसी है कि जो यूज होती है CARDIAC ARRHYTHMIA के अंदर, IRREGULAR HEARTBEATS के ट्रीटमेंट के अंदर, तो वो है propranolol, esmolol and third that is sotalol. Sotalol class three के अंदर भी इंक्लूड की जाती है कई बार। तो ये तीनों आपको याद रखने हैं कि सोटालॉल हाइड्रोक्लोराइड की जिसकी स्ट्रेंथ यहाँ पे देख सकते हैं एटी एम जी, फिर एस्मोलॉल का इंजेक्शन है hundred M G पर ten M L and ten M G पर एम एल उसका स्ट्रेंथ है। एंड प्रोप्रानोलोल हाइड्रोक्लोराइड के जो टैबलेट्स यहाँ पे देख सकते हैं, प्रोप्रानोलोल एस आर टैबलेट की जो आर एक्स ओनली रहेगी। तो these are the medications for CARDIAC ARRHYTHMIA. तीसरा जो क्लास है वो है class three anti arrhythmic drug, that is agent widening action of potential. Potassium channel blocker जो हम कहते हैं ये मेडिकेशंस को एक्शन पोटेंशियल के agent widening action potential that is AP, abbreviation में हम उसको लिखते हैं AP, A for action, P for potential. So these are also called a potassium channel blockers. These are also called a potassium channel blocker. तो अच्छे से समझिए, क्लास वन की ड्रग समझिए, फिर से मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन करवा देता हूँ। क्लास वन जो था यहाँ पे वो था SODIUM CHANNEL BLOCKER, वहाँ पे Na plus channels को ब्लॉक किया जाता था। सेकंड था वो था बीटा ब्लॉकर्स, और यहाँ पे थर्ड है that is potassium channel blocker. और आगे जो नेक्स्ट क्लास आएगा वो आएगा कैल्शियम चैनल BLOCKER. तो अच्छे से आपको ये याद रखना है कि ये मेडिकेशंस में स्पेशली ऐसे मेडिकेशंस की जो सोडियम चैनल को ब्लॉक करे, beta blockers, potassium channel blockers and calcium channel blockers, ये मेडिकेशन स्पेशली यूज होती है टू ट्रीट CARDIAC ARRHYTHMIA. तो ये चार अलग-अलग क्लास जो हम सीखेंगे, वन और टू का हमने ऑलरेडी बता दिया, और ये अभी मैंने जस्ट आपके नॉलेज इंप्रूवमेंट के लिए जो है वो बात बताई। तो अब समझिए class three widening the action potential और POTASSIUM CHANNEL BLOCKERS, और उसके एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं।
Prolong repolarization and effective refractory periods, ये उसका मेन मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है कि prolong repolarization and effective refractory periods. तो ये अभी आपको शायद समझो कि प्रॉपर समझ में ना आए थोड़ा, तो एक जो रिपोलराइजेशन होता है हार्ट्स के अंदर कैसे एक्टिविटीज़ होती है उस पर एक अलग से लेक्चर बनेंगे जिससे आपको वो सब ये आइडिया आ जाएगा कि किस तरह से ये प्रोसेस होती है पूरी। तो अभी जस्ट आप, अ, मेडिकेशंस पे ध्यान रखिए। तो एमियोडेरोन करके है मेडिकेशंस कि एमियोडेरोन के इंजेक्शन 150 mg पर 3 ml के 3 ml का ये वायल है तो उसमें 150 mg टोटल ड्रग है और एक ml समझो कि आप कंटेंट डिलीवर करते तो उसके अंदर 50 mg जितना ड्रग रहेगा। सेकंड है bretylium tosylate injection as per the USP 500 mg पर 10 ml। 10 ml के वायल के अंदर 500 mg ड्रग रहेगा और पर ml 50 mg जितना drug, RX only, both are, and for intramuscular और intravenous use only, sterile pyrogen free vial and preservative free. तो ये सब उसके ऊपर प्रॉपर लेबलिंग रहता है। उसके अलावा dofetilide is also a use as a class 3 drug, bretylium class 2 and class 3 also class 2 में कई बार इंक्लूड किया जाता है उसको, एंड इबुटिलाइड। तो these are the very popular medications which are used to treat cardiac arrhythmia. और ये थी क्लास 3 की जो POTASSIUM CHANNEL BLOCKER। अब क्लास 4 की जो मैंने ऑलरेडी आपको पहले भी कहा कि क्लास 1 की जो SODIUM CHANNEL BLOCKER थी, class 2 beta blockers, class 3 POTASSIUM CHANNEL BLOCKER और अब क्लास 4 की जो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स की जिसको हम कहते हैं CCBs। तो calcium channel blockers are useful in anti arrhythmic agent in the management of certain arrhythmias, primarily supraventricular tachycardias and irregular heartbeats. को उसके दो popular medications verapamil and second diltiazem. तो यहाँ पे डिल्टियाजेम के टैबलेट्स का हम देख सकते हैं as per IP three thirty M G, R X only medications और also a product of Abbott that is verapamil कि जिसका जो स्ट्रेंथ है वो है एटी एम जी। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे anti arrhythmic drugs class four. तो क्लास फोर की जो मेडिकेशन है वो कैल्शियम चैनल BLOCKERS है। Class one A agent also have a class three property. ये जो कुछ पिन पॉइंट्स है वो आपको याद रखने हैं कि जो क्लास वन की जो मेडिकेशन है वन ए के अंदर, तो वो मेडिकेशंस का क्लास थ्री की प्रॉपर्टीज भी वो अचीव करती है। Propranolol has a class one action as well. तो ये जो पॉइंट्स है वो पिन पॉइंट है आपके लिए कि जो एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं कि क्लास वन ए की जो एजेंट्स है वो, अ, क्लास थ्री की प्रॉपर्टी भी रखते हैं। Propranolol has a class one action also. Sotalol and bretylium have a class two and class three actions. कि जब मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस की बात आती है तो जो सिमिलर एक्शंस हमें मिलती है तो सोटालॉल एंड ब्रेटिलियम। तो ये नॉलेज क्यों होनी चाहिए कि जब आपको कोई अल्टरनेटिव्स यूज करने हैं मेडिकेशंस के तो उस वक्त आपको ये सब पता हो तो उस वक्त आप उसके अल्टरनेटिव्स जो यूज कर सकते हैं। फिर जो मेडिकेशंस जो इम्पोर्टेंट है पीएसवीटी के अंदर तो वो है एडिनोसाइन एंड डिजॉक्सिन। अभी सिर्फ पीएसवीटी समझिए, उसका डिटेल में आपको आगे समझाता ही हूँ। अभी जस्ट ये शॉर्ट फॉर्म याद रखिए कि जिसके अंदर डिजॉक्सिन 62.5 माइक्रोग्राम के जो tablets oral use RX only as well as adenosine के यहाँ पे इंजेक्शन देख सकते हैं सिक्स एम जी पर टू एम एल और थ्री एम जी पर एम एल। फिर फॉर एवी ब्लॉक की जिसको हम कहते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर ब्लॉक कि जिसके अंदर सिम्पैथोमाइमेटिक्स जैसे कि आइसोप्रेनालिन हम यूज करते हैं, एंटीकोलिनर्जिक्स जैसे कि एट्रोपिन उसके अंदर यूज होता है, एंड डिजिटालिस की जो हम कहते हैं cardiac glycoside herbal drug is use in A F, A F L and PSVT to control the ventricular rate. अब आपके माइंड में ये होगा कि ए एफ मतलब क्या है, तो ए एफ का मतलब है atrial fibrillation, atrial fibrillation. Second A F L it means atrial flutter, and third that is PSVT, that means P for paroxysmal, S for supra, V for ventricular and T for tachycardia. तो जब पीएसवीटी होता है तो उसके अंदर एडिनोसाइन और डिजॉक्सिन यूज होते हैं एंड A F, A F L and P S V T तीनों के अंदर वेंट्रिकुलर रेट को कंट्रोल करने के लिए जो डिजिटालिस वे काफ़ी पॉपुलर है। तो यहाँ पे समझिए आर्ट्रियल फाइब्रिलेशन की जिसको हम शॉर्ट में ए एफ कहते हैं, तो एट्रियल फाइब्रिलेशन के जो इम्पल्सिस यहाँ पे जनरेट होते हैं, chaotic signals and rapid ventricular impulses. तो एट्रियल फाइब्रिलेशंस की जो हार्ट बीट्स आपके जो अल्टर करता है, A F means atrial fibrillation is a form of arrhythmia और irregular heartbeats in which the atria or atria, the two small upper chamber of the heart, quiver instead of breath, beating effectively. कि इफेक्टिवली जो बीटिंग करने की जगह है वो क्वीवर करते हैं। Is one of the most common form of cardiac arrhythmia affecting 0.4% of the general population and 5 to 10 percent, 10% of persons over 65 years of age. कि जो क्वीवरिंग के कारण हार्ट बीट्स जो है वो आपके इरेगुलर हो जाते हैं नॉर्मल के कंपेयर में, तो ये एक रीजन बढ़ता है एट्रियल फाइब्रिलेशन। फिर एट्रियल फ्लटर कि जिसके अंदर क्या होता है, is a type of abnormal heart rate और arrhythmia. It occurs when the upper chambers of your heart beat too fast. कि जो अपर चैम्बर्स है कि जिसको हम कहते हैं एट्रियल, तो ये वाले जो ऊपर के जो चैम्बर्स हैं जो आप देख सकते हैं एक्टोपिक बीट्स की जो ट्रिगर्स यहाँ पे दिखा है डायग्राम के अंदर, तो वो काफ़ी फास्ट बीट करते हैं ये वाला रीजन, दिस वन, कि जो एट्रियल फ्लटर सर्किट जो पूरी तैयार होती है जिसके कारण हार्ट बीट्स काफ़ी फास्ट होते हैं। When the chambers in the top of the our heart, कि जो ऊपर के जो हार्ट्स के जो चैम्बर्स होते हैं उसको हम करते हैं एट्रिया, एंड नीचे के जो चैम्बर्स होते हैं जिसको हम कहते हैं वेंट्रिकल्स। ये लिख समझ लीजिए, ये ए है और ये नीचे मैं वी लिखता हूँ। तो ऊपर के जो चैम्बर है वो एट्रिया की जो काफ़ी फास्ट बीट करते हैं, Top of our heart beat faster than the bottom ones. It cause our heart rhythm to be out of synchronization. की जो सिंक्रोनाइजेशन होता है वो यहाँ पे अल्टर होता है, जिसको कहा जाता है आर्ट्रियल फ्लटर, ए एफ एल। और जिसके अंदर क्या होता है तो ये आपने समझ लिया कि ऊपर के चैम्बर फास्ट और नीचे के स्लो, की जिसके कारण क्या होता है रिदम जो है वो आपकी चेंज हो जाती है। ऊपर के जो है वो फास्ट और नीचे के जो वी थोड़े स्लो बीट होते हैं, जिसके कारण जो सिंक्रोनाइजेशन था, जो इक्विलिब्रियम था वो चेंज हो गया और इसके कारण होता है ARRHYTHMIA. तीसरी कंडीशन की जो अभी हमने सीखी वो है P S V T, that means P for paroxysmal, S for supra, V for ventricular tachycardia. It is a episode of rapid heart rate. Tachycardia तो जो 100 से ऊपर होते हैं हार्ट बीट वो है that start in a part of the heart above the ventricles. Paroxysmal means from time to time, time to time supraventricular tachycardia कि जिसको पी एस वी टी कहा जाता है शॉर्ट के अंदर। तो सुपीरियर कैवल वेन यहाँ पे आप देख सकते हैं, साइनो एट्रियल नोड यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ इस जगह पे एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड की जिसको हम कहते हैं एवी नोड कहते हैं हम, एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल की जिसको कहा जाता है एवी बंडल, फिर एट्रियोवेंट्रिकुलर जंक्शन यहाँ पे दिखाया हुआ है ये जगह पे, right bundle branch this one and left bundle branch and peripheral ventricular conduction system. तो जो पीएसवीटी के अंदर जब चेंजेस होते हैं तो उसके कारण भी होता है CARDIAC ARRHYTHMIA. तो डिजिटालिस की जो है कार्डियक ग्लाइकोसाइड कि आप ये देख सकते हैं कि डिजिटालिस पुरपुरिया का काफ़ी ब्यूटीफुल प्लांट आप देख सकते हैं कि जो एक हर्बल मेडिसिन से कार्डियक ग्लाइकोसाइड जो हम कहते हैं कि दिस इज अ हर्बल और उसके जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट है डिजोक्सिन वगैरह वो यूज होते हैं to treat A F, A F L and P S V T to control ventricular rate. Cardioglycoside is a class of organic compounds that increase the output force of the heart and decrease its rate of contractions by acting on the cellular sodium potassium ATPase pump. तो ये मैकेनिज्म से ये काम करते हैं और जो आउटफोर्स है वो इंक्रीज करते हैं और डिक्रीज करते हैं उसका रेट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, जिसके कारण जब IRREGULAR HEARTBEATS होते हैं तो उसको नॉर्मल करने में ये डिजिटालिस काफ़ी हेल्प करता है। तो ये हमारा लेक्चर था specially on about the treatment of cardiac arrhythmia, कि किस तरह से हम IRREGULAR HEARTBEATS का इलाज होता है। तो और मेडिकेशंस की जो पूरा क्लासिफिकेशंस ANTIARRHYTHMIC DRUG का very very most IMP, viva हो आपके एग्जाम रिलेटेड हो, असाइनमेंट्स हो, सिनोप्सिस हो, या फिर आपको एमसीक्यू बेस्ड तैयारी करनी है, थियरी बेस्ड, यूनिवर्सिटी एग्जाम्स, सभी में ये नॉलेज काफ़ी काम आएगा। तो ज़रूर से व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए कि जहाँ से भी आपको अपडेटेड मिलती रहेंगी फार्मा नॉलेजेस की। सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए बेल आइकॉन। अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आपको डाउनलोड करके एक्सेस करिए, एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सो एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on F PharmaRocks. So good luck and all the best.